स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel BR Cinepics में और दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की वीडियोज़ की श्रृंखला में हम हाजिर हैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर के। तो आज हम बात करने वाले हैं भरूच इंटरचेंज और नर्मदा नदी का जो पुल है उसके बारे में। तो आइए चलकर देखते हैं मैप पर कैसे दिखते हैं और कौन कौन से गाँवों से होकर के, कस्बों से होकर के ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे गुजर रहा है। तो हम शुरुआत करने जा रहे हैं किम जो नदी है उसके ब्रिज से। यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो जो येलो कलर की जो पट्टी है वहाँ पर आपको दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे दिख रहा होगा। वैसे यहाँ पर एक लोकेशन भी डाल रखी है। तो यहाँ से हम स्टार्टिंग कर रहे हैं और हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से जो गांव हैं और कस्बे हैं वहाँ से होकर के दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे गुजर रहा है। तो हम आपको बता दें कि गुजरात में भरूच है और जो किम नदी का पुल है वहाँ से हम स्टार्टिंग कर रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, हालांकि ये मैप अपडेट नहीं है, दो हज़ार इक्कीस में अपडेट हुआ था जनवरी के महीने में, उसके बाद अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो कई जगह आपको जो ब्लैंक दिख रहा होगा, हालांकि यहाँ पर जो कंक्रीट का जो रोड है वो बना दिया गया है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे में। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पर किस प्रकार से गांव के बीच में से होता हुआ ये गुजर रहा है। यहाँ पर ये कोसाम्बा जो करमाली रोड है उसको क्रॉस कर रहा है। कोसाम्बा करमाली जो रोड है उसको यहाँ पर क्रॉस कर रहा है। और घोड़ादरा मस्जिद है उसके नज़दीक से होकर के कुशवाहा फार्म है, वहाँ पर एक कोसाम्बा करमाली रोड को फिर दोबारा क्रॉस करेगा, क्योंकि ये घूम करके रोड इधर को जा रहा है। कोसाम्बा करमाली जो रोड है तो यहाँ पर इसको दो बार क्रॉस कर रहा है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे। आप देख सकते हैं यहाँ पर खेतों में कितनी हरियाली है। इसके बाद जो अगला जो रोड क्रॉस कर रहा है वो है हंसनोट पनोली रोड। हंसोट पनोली जो रोड है उसको क्रॉस करेगा। उसके बाद यहाँ पर पीलूदरा से होकर के दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे गुजर रहा है। इसके बाद पीलूदरा ब्रांच पोस्ट ऑफिस है, इसके नज़दीक से होकर के गुजर रहा है। तो हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं मैप के द्वारा। इसके बाद जो अडोल कस्बा है उसके नज़दीक से होकर के दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे गुजर रहा है। इसके बाद काल भैरव मंदिर है अडोल ग्राम का, उसके नज़दीक से होकर के गुजर रहा है। उसके बाद आप देख सकते हैं हालांकि कई जगह भी ग्रीनरी दिखाई दे रहा है, यानी खेत खलियानी दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मैप अपडेट नहीं है। हालांकि यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का जो वर्क है हो चुका है। इसके बाद हंसोट रोड है, इसको फिर से क्रॉस कर रहा है।
तो ये देख सकते हैं आप, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का जो मैप व्यू है हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं गुजरात में। यहाँ पर इसके बाद नर्मदा रिवर आ चुकी है और यहाँ पर नर्मदा जो रिवर है उसका जो पुल है वो यहाँ पर बनाया जा रहा है। तो हम आपको वो ब्रिज भी दिखाएंगे कि मैप में किस प्रकार से दिखता है नर्मदा नदी का पुल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नर्मदा नदी है उसको क्रॉस कर रहा है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे। वैसे जो पुल का निर्माण है वो लगभग डेढ़ साल पहले यहाँ पर शुरू हो चुका था। और ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको स्क्रीन पे जो क्रेनें हैं वो लगी हुई दिखाई दे रही होंगी जो पुल का निर्माण कर रही हैं, और कई मशीनें यहाँ पर हैं। तो ये नर्मदा नदी है जिसमें इसका पुल बन रहा है। हालांकि जो कई पुल हैं वो यहाँ पर बन चुके हैं। इसके बाद नर-, नर्मदा नदी को क्रॉस करने के बाद कुकरवाड़ा वाटर प्लांट है, इसके नज़दीक से होकर के ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस से गुजर रहा है। इसके बाद हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे जो गूगल मैप व्यू है वो दिखा रखा है यहाँ पर। इसके बाद जो अगला इंटरचेंज आता है, इस इंटरचेंज का नाम है भरूच इंटरचेंज और ये देहगाम जो विलेज है उसके नज़दीक बनाया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं ये इंटरचेंज है जो मैप पर कुछ इस प्रकार से दिखता है। हालांकि यहाँ पर जो रोड है उसका निर्माण हो चुका है और यहाँ पर हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर एक लोकेशन डाल रखी है, अशोका बिल्डकॉन लिमिटेड, शायद ये कंपनी यहाँ पर इसका निर्माण कार्य कर रही है और उसने अपनी लोकेशन यहाँ पर डाल रखी है। और देहगाम में ये इंटरचेंज बनाया जा रहा है। तो काफ़ी काम हो चुका है यहाँ पर देहगाम में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का। ये देख सकते हैं आप, कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है मैप पर ये इंटरचेंज। कई घुमावदार रोड यहाँ पर बनाई गई हैं जिससे कि एक रोड से दूसरे रोड पर जा सकें। चलिए हम अब आपको आगे लेकर चलते हैं। इसके बाद देखिए आप यहाँ पर जो अगला गांव है वो है मनुबार। इसके बाद अगला जो कस्बा आता है उसका नाम है, यहाँ पर एक दरगाह है, उसके नज़दीक से होकर के ये जो मुंबई एक्सप्रेसवे है वो गुजर रहा है। ये देख सकते हैं आप। वैसे काफ़ी हरियाली है गुजरात में और क्योंकि कई नदियाँ बहती हैं तो पानी की कमी नहीं है वैसे इतनी। और इसके बाद जो अगला ग्राम है वो है, दिखाने की कोशिश करते हैं हम आपको गूगल मैप पे कि किस प्रकार से दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे गुजर रहा है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर जो कंक्रीट की रोड है वो बनाई जा चुकी है, क्योंकि गुजरात में ज़्यादातर कंक्रीट की रोड बनाई गई है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे में। आपको थोड़ा-थोड़ा वाइट कलर दिख रहा होगा इस पट्टी में, तो ये यहाँ पर जो रोड है उसका निर्माण हो चुका है, कंक्रीट की रोड है, ये सीसी रोड है। चलिए अब हम आपको आगे दिखाने की कोशिश करते हैं। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य किया जा रहा है। हालांकि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया गया था जो गुजरात में बना था। एक दिन में कई किलोमीटर जो सड़क थी दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की, उसका निर्माण कार्य किया गया था। तो ये देख सकते हैं आप किस प्रकार से यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का निर्माण किया जा रहा है। और काफ़ी हद तक यहाँ पर जो सीसी रोड है वो बना दी गई है। इसके बाद देखिए ये गांवों से होकर के गुजर रहा है यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे। और फसल है जो खेतों में है इस समय, क्योंकि मैप को अपडेट हुए काफ़ी समय हो चुका है। तो ये देख सकते हैं आप किस प्रकार से यहाँ पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस भी गुजर रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पर अमोड़ इखार पलेज जो रोड है उसको क्रॉस कर रहा है। उसके बाद दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे यहाँ पर एक और रोड है उसको क्रॉस कर रहा है जो हाईवे है। इसके बाद यहाँ पर संपा रोड है उसको क्रॉस करेगा। ये संपा ब्रांच पोस्ट ऑफिस है, उसके नज़दीक से होकर के दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे गुजर रहा है। इसके बाद जो अगला ग्राम है वो है मालड़ी काम्बा, तो यहाँ से होकर के ये गुजर रहा है।
तो आज हम आपको गुजरात में ये मैप दिखा रहे हैं। इसके बाद देखिए सुरवाड़ा जो ग्राम है वहाँ से गुजर रहा है। इसके बाद सादद, इससे होते हुए दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस भी गुजर रहा है। और आज हम इसकी जो एंडिंग करने जा रहे हैं इस वीडियो की, वो करेंगे एमिनिटीज़ एरिया है वहाँ पर। आपको हमारे ये वीडियो कैसे लगा आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर देखिए आप, ये सौपुरा नगरी वाला है। यहाँ पर द्वारकेश बिल्डकॉन साइट एमिनिटीज़ एरिया बन रहा है। यहाँ तक आज हमने आपको बताया है। आपको हमारा ये वीडियो कैसे लगा आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।